हलो दोस्तों आप सबका मेरे चैनल पे स्वागत है आज हम बात करेंगे महराथी अदकारा महीरी देश मुखी जो कि इन दिनों स्टार प्लस के पॉपुलर शो इमली में नज़र आ रही है और वो इमली सीरियल में मालिनी के किरदार में नज़र आ रही है और मालिनी के किरदार लोग को बहुत ही पसंद आ रहा है इमली सीरियल में इमली आदित्य और मालिनी का लव ट्रैंगल दिखाया जा रहा है जिसमें मालिनी एक प्रोफेसर के रूप में नज़र आ रही है तता इमली की बड़ी बेहन के रूप में भी उन्हें दिखाये गिया है पर दोस्तो एक्टर और एक्ट्रिस के जिंदिए में दो पहलो होते हैं एक रील होता है और एक रील होता है रील में वो लोग भीने करते हैं पर रील जिंदिए से कहीं हट कर होती है जैसे कहते हैं ना कभी-कभी इनसान अपने मुस्कुराहट के पीछे नजने कितने ही गम छुपा रहा होता है इसका अंदाजा सिर्फ वही लगा सकता है जिस पर वो गम बीत रहा होता है इसी की एक मिसाल महीरी देशमुक भी है महीरी देशमुक असल जिन्दगी में बहुत सादगी परस्त है सिर्फ में अपनी मनमोहक मुस्कुआन से सभी का दिल जीतने वाली महीरी के जिन्दगी में एक ऐसा दर्द आया जिस वो पूरी दरह से तूट गए बीते साल जुलाई के महीने में उनके पती अभिनेदा आशुतोष भाकरे ने सुसाइड कर लिया दोनों की शादी 20 जून 2016 को हुई थी आशुतोष भाकरे पिछले कुछ दिनों से कथित रूप से डिप्रेसन से गुजर रहे थे यह हास्चा होने के 9-10 महीने बीच जाने के बाद महीरी देशमुख ने अपने पती के नीधन के बारे में सबसे खुल के बात किया पती की मौत ने महीरी देशमुख को बुरी तरगे से तोड़ दिया पर मैयूरी देशमुग ने कभी जिन्दगे और हालातों से हार नहीं माना समय के साथ साथ खुद को समाला और आगे बढ़ने की कोशिश की टाइमस अफ इंडिया से बात करते हुए मैयूरी देशमुग ने कहा मैं आज भी उन से अपने पती से आज भी बहुत प्यार करती हूँ वो आज भी मेरी जिन्दगी का हिस्सा है मेरे अकेले रहने के लिए आशुतोष का प्यार ही काफी है दोस्तों दुनिया से लोग चले जाते हैं पर प्यार कहीं नहीं जाता कभीं नहीं जाता वो हमेशा हमारे दिल में रहता है आपको वीडियो कैसा लगो? कमेंट वोक्स में बताए थैंक यू फोर यू वाचिंग सब्सक्राइब मैं चैनल एंड कीप सपोर्डिंग